नमस्कार दोस्तों, Career Point यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए general science का प्रैक्टिस सेट नंबर एट लेकर आ गए हैं। पाँच सौ अति महत्वपूर्ण प्रश्न की वीडियो है, जिसके अंदर हम आपको कराते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के, जो कि आपके exam, government exam, railway, NTPC, group D, SSC, banking और अदर गवर्नमेंट एग्जाम, चाहे आपका वो आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, किसी भी प्रकार का एग्जाम किया न हो, फ्रेंड्स सभी के लिए हमारी क्लास जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट रहती हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Career Point यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने के बाद में आपको बेल आइकन दिखाई देगा नोटिफिकेशन के लिए, उस पर भी क्लिक करिए। साथ में दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिए, क्योंकि आपके एक एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है, मोरल हाई होता है, ताकि हम आपको और अच्छे से वीडियो प्रोवाइड कर सकें। तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, फेसबुक व्हाट्सएप पर इस वीडियो को शेयर करिए ताकि वो भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। और दोस्तों हमें कमेंट सेक्शन में बताना आपको वीडियो कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे और आपका स्कोर क्या रहता है, वो भी हमें कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए देखिए आज का पहला क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स अगर आपको किसी क्वेश्चन का आंसर आता है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर बता सकते हैं, ठीक है, अगर आपको क्वेश्चन क्वेश्चन का आंसर आता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? छिली हुई सब्जियां जो होती हैं देखिए उनको धोने से कौन सा विटामिन निकलता है? विटामिन सी निकल जाता है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। छिली हुई सब्जियों को बार बार धोने से विटामिन सी निकल जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, अपने दस फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को फटाफट शेयर करिए ताकि वो भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण दूध में मिठास आती है? तो देखिए किसका सही आंसर क्या होगा, किसकी वजह से? लैक्टोज की वजह से, ठीक है, लैक्टोज की वजह से दूध के अंदर मिठास आती है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, लैक्टोज। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में किस प्रकार का प्रकाश सबसे अधिक प्रभावशाली होता है? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में किस प्रकार का प्रकाश सबसे अधिक प्रभावशाली होता है? लाल रंग का। किस प्रकार का? रेड कलर जो है सबसे अधिक प्रभावशाली होता है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, लाल, रेड कलर। नेक्स्ट देखिए, पौधों की लंबाई में वृद्धि के लिए आवश्यक नहीं है। पौधों की लंबाई में वृद्धि के लिए क्या आवश्यक नहीं है? सोडियम। किसकी आवश्यकता नहीं होती है? सोडियम की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन दोस्तों कैल्शियम की आवश्यकता होती है, नाइट्रोजन की भी होती है और फास्फोरस, इन तीनों की पौधों की लंबाई में आवश्यकता होती है, लेकिन सोडियम की कोई आवश्यकता नहीं होती। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, सबसे अधिक लोहा पाया जाता है। सबसे अधिक लोहा आयरन किस में पाया जाता है? हरी सब्जियों में। किस में पाया जाता है? हरी सब्जी में पाया जाता है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश जब प्रिज्म में से गुजरता है तो कौन सा वर्ण सबसे कम विचलित होता है?
श्वेत प्रकाश जब प्रिज्म में से गुजरता है तो कौन सा ऐसा कलर है जो सबसे कम विचलित होता है? लाल। रेड कलर जो है वो सबसे कम विचलित होता है श्वेत प्रकाश को जब हम प्रिज्म से गुजारते हैं। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, रेड कलर। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस रंग की सर्वाधिक तरंग दैर्ध्य है? किसकी है? लाल। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, लाल रंग जो है हमारा रेड कलर होता है उसकी तरंग दैर्ध्य होते है वो सबसे अधिक होती है। नेक्स्ट देखिए, जब मैक संख्या एक हो तो ध्वनि को क्या कहा जाता है? मैक नंबर एक हो डिजिट में तो देखिए उसका सही आंसर क्या होगा? तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा? ध्वनिक। क्या होगा? ध्वनिक आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए राइट आंसर। ठीक है, जब मैक संख्या एक हो तो ध्वनि को क्या कहा जाएगा? ध्वनिक कहा जाएगा। याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, centre for DNA fingerprint diagnostic, short form क्या होती है? सी डी एफ डी कहाँ स्थित है? इसको याद रखना, सी डी एफ डी की फुल फॉर्म क्या होती है? Centre for DNA fingerprint diagnostic. तो ये कहाँ पर है? हैदराबाद में। याद रखना हैदराबाद में है C D F D, centre for DNA fingerprint diagnostic Hyderabad में है। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट देखिए, प्रोटीन के निर्माण में आधारभूत इकाई है। प्रोटीन के निर्माण में आधारभूत इकाई क्या होती है? अमीनो अम्ल। क्या होती है? अमीनो अम्ल होती है। याद रखना प्रोटीन के निर्माण में आधारभूत इकाई होती है अमीनो अम्ल। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, प्रोटीन बनाने के लिए कितने अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है? प्रोटीन बनाने के लिए कितने अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है? तो इसका सही आंसर होगा बीस। कितने? बीस अमीनो अम्ल, बीस अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है प्रोटीन बनाने के लिए। याद रखना प्रोटीन बनाने के लिए ट्वेंटी, बीस अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट देखिए, डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? आर्थर कानबर्ग ने। ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, जीन का आकार होता है, जीन का आकार कैसा होता है? सर्पाकार। कैसा होता है? सर्पाकार होता है जीन का आकार। याद रखना ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जीन का आकार होता है सर्पाकार। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जांच एक बच्चे के पिता का निर्धारण करती है? बच्चे का पिता का निर्धारण किससे होता है? देखिए डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से। ठीक है, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से किसी भी बच्चे के पिता का निर्धारण किया जा सकता है। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर हरगोविंद खुराना को किसके लिए नोबेल प्राइज मिला था? हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए नोबेल प्राइज दिया गया था? जेनेटिक कोड की खोज के लिए। याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जेनेटिक कोड की खोज के लिए हरगोविंद खुराना को नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट देखिए, डीएनए का मूल मात्रक है। डीएनए का मूल मात्रक क्या होता है? तो इसका सही आंसर होगा न्यूक्लियोसाइड्स। क्या होता है? न्यूक्लियोसाइड्स होता है डीएनए का मूल मात्रक। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। और आपसे डीएनए की फुल फॉर्म भी पूछ सकता है, तो आपको याद होनी चाहिए। इसकी फुल फॉर्म होती है डी ऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। क्या होती है? एक बार फिर से रिपीट करें, D oxyribo nucleic acid DNA की फुल फॉर्म होती है, याद रखना। और डीएनए का मूल मात्रक होता है न्यूक्लियोसाइड्स। नेक्स्ट देखिए, आत्महत्या की थैली कहा जाता है। आत्महत्या की थैली किसको कहा जाता है? लाइसोसोम को। किसको कहा जाता है? लाइसोसोम को कहा जाता है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, ऊतक है एक। ऊतक क्या होता है? देखिए ऊतक होता है दोस्तों समान कोशिकाओं का समूह। क्या होता है? समान कोशिकाओं का समूह होता है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी कोशिका एक सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है? कौन सी ऐसी कोशिका है जो एक सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है? कौन सी है? माइकोप्लाज्मा। ठीक है, याद रखना माइकोप्लाज्मा क्या है? एक सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट देखिए, परागकण पोलिनेशन के लिए निम्न में से कौन सा तत्व आवश्यक नहीं है? तो कौन सा आवश्यक नहीं है? देखिए तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा आग। ठीक है, जो आग होती है उसकी आवश्यकता नहीं होती परागकण के लिए, लेकिन हवा, पानी, कीट, इन सभी की आवश्यकता होती है। याद रखना परागकण के लिए हवा, पानी, कीट की आवश्यकता होती है, लेकिन आग की कोई आवश्यकता नहीं होती। ठीक है, ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है? ऐसा कौन सा पौधा है जिसके अंदर बीज तो पाया जाता है लेकिन दोस्तों फल नहीं पाया जाता? तो सही आंसर होगा साइकस। ठीक है, साइकस एक ऐसा पौधा जिसमें बीज तो होता है लेकिन फल नहीं होता। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट देखिए, नाशपाती में कौन सा भाग खाया जाता है? नाशपाती का कौन सा हिस्सा खाया जाता है? तो देखिए गुदगुदा पुष्पासन। ठीक है, नाशपाती का हिस्सा जो खाया जाता है वो होता है गुदगुदा पुष्पासन होता है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ इस वीडियो को अपन फटाफट लाइक करिएगा। ठीक है, और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करिए। अगला क्वेश्चन है, प्याज में खाद्य भाग है, प्याज का खाद्य हिस्सा कौन सा होता है? तो सही आंसर होगा तना। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, प्याज का खाने योग्य हिस्सा होता है तना। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण में लेग हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? नाइट्रोजन स्थिरीकरण में लेग हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा ऑक्सीजन का अवशोषण। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, नाइट्रोजन स्थिरीकरण में लेग हीमोग्लोबिन का कार्य होता है ऑक्सीजन का अवशोषण करना। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सहजीवी नाइट्रोजन यौगिकरण जीवाणु है? कौन सा सहजीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु है?
सही आंसर होगा राइजोबियम। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, राइजोबियम आपका सही आंसर होगा, याद रखना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार फिर से रिपीट करें, निम्न में से ऐसा कौन सा सहजीवी नाइट्रोजन है यौगिकरण जीवाणु है? तो देखिए सही आंसर होगा राइजोबियम। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? बैक्टीरिया की वजह से, ठीक है, किसकी वजह से? बैक्टीरिया की वजह से दूध जो है वो खट्टा हो जाता है। ऑप्शन सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट देखिए, एचआईवी द्वारा होने वाला रोग कौन सा है? एचआईवी के द्वारा होने वाला रोग है एड्स। ऑप्शन डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, खसरा या मेसल्स निम्नलिखित में से किसके संक्रमण के कारण होता है? खसरा निम्नलिखित में से किसके संक्रमण से होता है? तो देखिए सही आंसर क्या होगा? विषाणु। याद रखना खसरा विषाणु के संक्रमण से होता है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? शैवालों की कोशिका भित्ति देखिए किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की, ठीक है, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, शैवालों की कोशिका भित्ति बनी होती है सेल्यूलोज की। आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए, साबूदाना या सागो किससे बनाया जाता है? साबूदाना देखिए किससे बनाया जाता है? जूनिपेरस से। याद रखना साबूदाना बनाया जाता है जूनिपेरस से। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। तो साबूदाना किससे बनाया जाता है? जूनिपेरस से। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन हमारे यहीं पे कंप्लीट होते हैं। आई होप आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हों। तो अगर क्वेश्चन अच्छे लगे ना तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, क्योंकि फ्रेंड्स आपके एक एक लाइक करने से ना हमें मोटिवेशन मिलता है, मोर लाइक होता है, ताकि हम आपको और अच्छे से वीडियो प्रोवाइड कर सकें। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर किया करें और साथ में अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करिए, ताकि वो भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम, जितनी जगह आप शेयर कर सकते हैं इस वीडियो को शेयर करिए, ताकि सभी लोग इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। और अगर आपने भी अभी तक हमारे चैनल Career Point को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। सब्सक्राइब करने के बाद में आपको बेल आइकन दिखाई देगा नोटिफिकेशन के लिए, उस पर भी क्लिक करिए। साथ में दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। अगर आप फिर से रिपीट करें, लाइक और शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। और हमें कमेंट करके जरूर बताइए आपका स्कोर क्या रहता है थर्टी में से, और आपको वीडियो कैसी लगी, क्वेश्चन कैसी लगी, ये सब कुछ हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन जरूर करना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।